सो गाइज इस महीने आपको एक से एक अच्छे स्मार्टफोन देखने को मिले मार्केट में और यहाँ पे कई सारी सेल भी आई, तो यहाँ पे काफ़ी सारे कस्टमर ने स्मार्टफोन ले लिए होंगे। लेकिन अगर आप अभी भी वेट कर रहे हैं नए स्मार्टफोन का, तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगले महीने यानी November मंथ में आपको कौन कौन से स्मार्टफोन मार्केट में देखने को मिलेंगे। तो जिन कस्टमर्स को वेट है यहाँ पे नए स्मार्टफोन लॉन्चेज का कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में मिल जाएगी। तो स्वागत आप सबका हमारे चैनल पर, जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी टेक वीडियोस मिलती रहें। तो दोस्तों हर महीने की तरह यहाँ पे November मंथ में भी आपको कई सारे स्मार्टफोन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे सभी कंपनीज की तरफ से। तो चलिए यहाँ पे जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे स्मार्टफोन हैं जिनका आपको यहाँ पे वेट करना चाहिए। इसमें सबसे पहले बात करते हैं गाइस Xiaomi और Redmi के smartphones के बारे में। तो सबसे पहले Xiaomi की जो 11T series है चाइना में लॉन्च हो चुकी है। दो smartphones वहां पे आपको देखने को मिलते हैं और उम्मीद यही है दोस्तों कि अगले महीने यानी कि November मंथ में आपको ये स्मार्टफोन India में भी मिलेंगे। तो अगर आपको प्रीमियम स्मार्टफोन चाहिए तो Xiaomi की तरफ से 11T series का आप वेट कर सकते हैं इंडियन मार्केट के लिए। इसके अलावा जो Redmi की Note 11 series है जो कि one of the most awaited smartphone है मार्केट में, 28 तारीख को चाइना में लॉन्च होने वाले हैं और हो सकता है कि November मंथ में या फिर दिसंबर तक आपको ये स्मार्टफोन India में भी देखने को मिले, जिसमें कि तीन स्मार्टफोन होंगे और हो सकता है इनमें से एक स्मार्टफोन यहाँ पे रीब्रांड होके पोको के अंदर आए। अगर पोको की हम बात करें तो पोको के अंदर M4 series आने वाली है अगले महीने November के मंथ में, जिसमें poco M4 होगा और उसका प्रो वेरिएंट होगा। इन smartphones का भी काफ़ी सारे कस्टमर्स को वेट रहता है। इसमें एक 4G smartphone होगा और जो प्रो वेरिएंट होगा 5G आएगा। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे ऑप्शन आपको देखने को मिल सकते हैं पोको की तरफ से भी। इसके अलावा दोस्तों जो पोको की एक्स सीरीज़ के स्मार्टफोन होते हैं उसके भी लीक्स आने स्टार्ट हो जाएंगे और काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको अगले महीने मिल जाएगी, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर बजट सेगमेंट के कस्टमर्स के लिए बात करते हैं तो जो Redmi की 10 सीरीज़ है यानी कि न्यूमेरिकल सीरीज़, वो भी आने वाली है इंडियन मार्केट में। उसमें redmi 10 स्मार्टफोन होगा, redmi 10 पावर होगा। फ्यूचर में आपको और smartphones में मिलेंगे जिसमें प्राइम वगैरह आएंगे। तो हर साल की तरह जो Redmi की न्यूमेरिकल सीरीज़ होती है उसका भी आप वेट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे प्राइस के ऊपर आपको स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं। Redmi के बाद गाइज अगर बात करते हैं Realme के smartphones के बारे में, तो Realme की आप सबको पता है कि Narzo 50 सीरीज़ में दो स्मार्टफोन पहले ही आ चुके हैं, लेकिन स्टिल दो स्मार्टफोन आने फिलहाल बाकी हैं हर साल की तरह, जिसमें Narzo 50 होगा और उसका प्रो वेरिएंट होगा। वो दोनों स्मार्टफोन काफ़ी कमाल के ऑप्शन हो सकते हैं सभी कस्टमर्स के लिए, तो उनका भी आप वेट कर सकते हैं। जो Narzo 50 Pro स्मार्टफोन है 5G variant के साथ में आएगा, तो वहाँ पे काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा अगर Realme के प्रीमियम स्मार्टफोन की बात करें तो जो Realme GT Neo 2T smartphone है उसका भी चाइना लॉन्च हो चुका है और India में वो आपको अगले महीने देखने को मिल सकता है, ऐसे काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। तो वो भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन होगा सभी कस्टमर्स के लिए 25,000 के आसपास। नेक्स्ट अगर कुछ और प्रीमियम smartphones की बात करते हैं तो यहाँ पे iQOO की जो 8 सीरीज़ है वो भी काफ़ी जल्दी ही India में आने वाली है। चाइना में उसका लॉन्च हो चुका है और November मंथ में आपको iQOO की तरफ से 8 सीरीज़ देखने को मिलेगी। इसके अलावा हो सकता है कि एक स्मार्टफोन और मिल जाए जो कि होगा Z5x smartphone.
जी हाँ दोस्तों, ये भी काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, डायमेंसिटी 900 के साथ में आता है, चाइना में लॉन्च हो चुका है काफ़ी अच्छे प्राइस पे। और हो सकता है गाइज कि आईकू की तरफ से ये स्मार्टफोन भी आपको देखने को मिले November के मंथ में इंडियन मार्केट में। तो काफ़ी अच्छे प्राइस के ऊपर आईकू आजकल आपको स्मार्टफोन प्रोवाइड करवा रहा है, तो आप इनको इनका वेट करना चाहिए। यहाँ पे हो सकता है कि आपको कोई स्मार्टफोन इनमें से पसंद आ जाए। नेक्स्ट जो प्रीमियम स्मार्टफोन आने वाला है दोस्तों वो है Asus की तरफ से 8G smartphone, और इसकी उम्मीद कम ही है फिलहाल, क्योंकि तीन चार महीने से वेट कर रहे हैं कस्टमर इंडियन मार्केट में। और Asus ने कंफर्म भी कर दिया था कि India में लॉन्च होगा, लेकिन शायद ये शॉर्टेज की वजह से फिलहाल India में नहीं आ पा रहा है। तो उम्मीद यही है दोस्तों कि November के मंथ में हो सकता है कि Asus की तरफ से 8G smartphone भी आपको मिल जाए, जो कि एक पावरफुल स्मार्टफोन है कॉम्पैक्ट साइज में। नेक्स्ट अगर OnePlus की बात करते हैं तो OnePlus की तरफ से 9RT smartphone launch हो चुका है चाइनीज़ मार्केट में, और इंडियन मार्केट में अगर इसके लॉन्च की बात करें तो November मंथ में आपको ये India में भी मिलेगा। तो ये भी काफ़ी कमाल का स्मार्टफोन होगा आप सबके लिए, और इसका आपको डेफिनेटली वेट करना चाहिए। One of the best product होगा ये दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में जिसमें कि आपको ये मिलेगा। अगर सैमसंग के smartphones की बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा अगले महीने November के मंथ में, लेकिन स्टिल यहाँ पे आपको ए सीरीज में मिलेगा एक बजट सेगमेंट का स्मार्टफोन A03, और इसके अलावा एम सीरीज में मिलेगा M22 smartphone. हो सकता है कि एक आधा स्मार्टफोन यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करके एफ सीरीज में भी लाया जाए, लेकिन फिलहाल यही कुछ स्मार्टफोन है जो कि आपको सैमसंग की तरफ से मिलेंगे अगले महीने। यहाँ पे दोस्तों मोटोरोला भी अपना एक स्मार्टफोन लॉन्च कर सकता है November महीने में, जो कि होगा जी फिफ्टी वन स्मार्टफोन। ये भी एक फाइव जी स्मार्टफोन है जो कि यहाँ पे स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी के साथ में आता है, और उम्मीद ऐसी है कि micromax यहाँ पे दो स्मार्टफोन आपको प्रोवाइड करवा सकता है, और साथ में लावा का भी स्मार्टफोन आएगा अगले महीने November के मंथ में, ये आप कंफर्म मान सकते हैं। और इन्फिनिक्स की भी यहाँ पे note 11 series जो आई है उसके स्मार्टफोन हो सकता है कि अगले महीने आए, वरना ये दिसंबर महीने में आपको India में देखने को मिलेंगे। अगर काफ़ी कम प्राइस में एक स्मार्टफोन की हम बात करें तो चार हज़ार रुपये के आसपास आपको jio phone nxt देखने को मिलेगा, यानी कि जियो की तरफ से नया स्मार्टफोन आने वाला है, और यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगी उस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से, तो इसका भी आप वेट कर सकते हैं यहाँ पे अगले महीने। तो ओवरऑल अगर बात करें दोस्तों तो चाहे आप प्रीमियम स्मार्टफोन चाहते हो, चाहे मिड रेंज सेगमेंट का, या फिर काफ़ी सस्ता स्मार्टफोन, हर तरह के ऑप्शन आपको November के मंथ में देखने को मिलेंगे इंडियन मार्केट में। आप हमें बताइए कि आपको इनमें से सबसे अच्छा स्मार्टफोन कौन सा लगा जिसका आप वेट कर रहे हैं। इसके अलावा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.